नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News की खास बुलेटिन। आइए अब तक की प्रमुख खबरों को जानते हैं। जदयू एमएलसी राधाचरण साव और लालू यादव के करीबी माने जाने वाले सुभाष यादव के ठिकानों पर आज ईडी द्वारा छापेमारी की गई। बताया जा रहा है कि राधाचरण साव और उनके करीबी के bihar, jharkhand और पश्चिम बंगाल के 24 ठिकानों पर एक साथ छापेमारी हुई। सुभाष यादव पर आय से अधिक संपत्ति के मामले में दानापुर स्थित उनके आवास पर छापेमारी की गई। मुख्यमंत्री nitish kumar ने आज 18 विभागों की योजनाओं का शिलान्यास किया। इस अवसर पर डिप्टी सीएम tejashwi yadav और अधिकारीगण भी मौजूद रहे। डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने कहा कि bihar तरक्की के पथ पर है। उद्घाटन से bihar के लोगों को लाभ होगा। उन्होंने कहा कि विशेष राज्य का दर्जा मिलने से bihar और आगे बढ़ेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार bihar के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। bhagalpur में गंगा नदी पर बन रहे सुल्तानगंज अगुवानी फोर लेन पुल का पाया व सुपर स्ट्रक्चर का लगभग 200 मीटर का हिस्सा रविवार की शाम ध्वस्त हो गया। हादसे के बाद गंगा नदी में एसडीआरएफ की चार नावें तैनात की गई हैं, जिससे लगातार निरीक्षण किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि पुल के पास तैनात एक गार्ड पुल हादसे के बाद गुम हो गया है। गार्ड का नाम विभास बताया जाता है। विभास के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। विभास की बहन ने बताया कि उसके दो भाई विभास और निवास पुल पर ड्यूटी करते थे। विभास की नाइट ड्यूटी थी। bhagalpur पुल हादसे पर मुख्यमंत्री nitish kumar ने दुख जताया है और घटना को लेकर सख्त निर्देश दिए हैं। सीएम nitish kumar ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि बहुत तकलीफ हुई है, सही से काम नहीं हो रहा, इसलिए बार-बार ये गिर जाता है। हादसे को लेकर सीएम nitish kumar ने पथ निर्माण विभाग के अपर मुख्य सचिव से विस्तार से जानकारी ली। सीएम ने निर्देश दिया कि इस घटना की विस्तृत जांच हो और दोषियों को चिन्हित करके कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। पुल हादसे को लेकर bihar में राजनीति गर्म है। बीजेपी राज्य सरकार पर हमलावर है। पूर्व पथ निर्माण मंत्री और बीजेपी विधायक नितिन नवीन ने सीएम nitish kumar और डिप्टी सीएम tejashwi yadav पर निशाना साधते हुए कहा कि आप इससे बच नहीं सकते। उन्होंने कहा कि इससे पहले जब पुल गिरा था तब जांच हुई और जांच का रिपोर्ट आया। रिपोर्ट में डिजाइन के गलत होने की बात सामने आई। अगर डिजाइन गलत था तो फिर से काम शुरू क्यों हुआ? इसके पीछे सरकार की क्या मंशा थी? वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने मुख्यमंत्री nitish kumar पर हमला किया और पूरे मामले की जांच उच्च न्यायालय के सिटिंग जज से करने की मांग की है। पुल हादसे पर राज्य सरकार की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि जदयू के विधायक ही अब इस पूरे मामले पर सरकार के खिलाफ खड़े हो गए। परबत्ता विधायक डॉक्टर संजीव कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर कहा कि इस घटना का अंदेशा मुझे पहले से था, मैंने विधानसभा में इस मुद्दे को उठाया भी था। उन्होंने सीधे सीधे प्रधान सचिव पर निशाना साधा और कहा कि उन्हीं के नेतृत्व में ये काम हो रहा था और उन्हीं के नेतृत्व में ये जांच होगा, इसलिए मांग है कि उन्हें जांच से हटाया जाए। भारतीय टीम इंग्लैंड में 7 जून से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले जाने वाले डब्ल्यूटीसी फाइनल के लिए तैयारियों को अंतिम रूप देने में लगी है। इस बीच इंग्लैंड के पूर्व दिग्गज स्पिनर मोंटी पनेसर ने भारतीय टीम को एक सलाह दी है। पनेसर ने कहा कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल में भारत को रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा दोनों स्पिनरों को लेकर उतरना चाहिए। उन्होंने कहा कि ऑस्ट्रेलिया को स्पिनरों के खिलाफ काफी दिक्कत होती है, खासकर भारतीय स्पिनरों के खिलाफ। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच डब्ल्यूटीसी फाइनल 7 से 11 जून तक लंदन के द ओवल में खेला जाएगा। फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। bihar jharkhand की ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप बने रहें Darsh News के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और अब हम Facebook, Instagram और Twitter पर भी मौजूद हैं, तो आप हमारे पेज को फॉलो करें। साथ ही आपको हमारी खबरें कैसी लगती हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।